ओम जै श्री हरी विष्णू जै मातादी दोस्तों आपके अपने चैनल धर्म साधना में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मा भगवती दुरगा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सरवदा बनी रहे दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको सुनाने वाली हूँ सत्यनारायन व्रत की कथा तो भगवान स्री सत्यनारायन की कथा सुनने से पहले भगवान सत्यनारायन का अपने मन में ध्यान कीजिए और प्रेम से बोलिए स्री सत्यनारायन भगवान कीजिए एक समय की बात है नैमिशारने दिर्थ में शौनकादी 88,000 रिशियों ने स्री सूती जी से पूछा हे प्रभु इस कल्यूग में वेद विद्यारहित मनुश्यों को प्रभु भगति किस प्रकार मिल सकती है तथा उनका उद्धार कैसे होगा हे मुनिश्रेष्ट कोई ऐसा तप बताईए जिससे थोड़े समय में ही पुन्य मिले और मनोवांचित फल भी मिल जाए इस प्रकार की कथा सुनने की हम इच्छा रखते हैं सर्व सास्त्रों के ग्याता स्री सूत जी बोले हे वैश्णों में पूछे आप सभी ने प्राणियों के हित की बात पूछी है इसलिए मैं एक ऐसे स्रेष्ट वरत को आप लोगों को बताऊंगा जिसे नारत जी ने लक्ष्मी नाराइन जी से पूछा था और लक्ष्मी पती ने मुनि स्रेष्ट नारत जी से कहा था आप सब इसे ध्यान से सुनिए एक समय की बात है योगी राज नारज जी दूसरों के हित की इच्छा के लिए अनेकों लोकों में घूंगते हुए मृत्यू लोक में आ पहुँचे यहां उन्होंने अनेक योनियों में जन में प्राया सभी मनुश्यों को अपने कर्मों द्वारा अनेकों दुखों से पीडित देखा उनका दुख देखकर नारज जी सोचने लगे कि कैसा यतन किया जाए जिसके करने से निश्चित रूप से मानुव के दुखों का अंत हो जाए इसी विचार पर मनन करते हुए वह विश्णू लोक में गए और वहाँ पर वह देवों के इश्च नारायन की स्तूती करने लगे जिनके हाथों में शंक, चक्र, गदा और पद्म थे और गले में वर्माला पहने हुए थे स्तूती करते हुए नारज जी बोले हे भगवान आप अत्यंत शक्ती से संपन्न है मन तथा वाणी भी आपको नहीं पा सकती है निर्गुण स्वरूप, स्रिष्टी के कारण भगतों के दुख को दूर करने वाले हैं आपको मेरा नमस्कार है नारज जी की स्तूती सुनकर भगवान विश्णू बोले हे मुनिश्रेष्ट आपके मन में क्या बात है आप किस काम के लिए पधा रहे है उसे निशंग को छोकर कहो इस पर नारज मुनी बोले कि हे प्रभु, मृत्यू लोक में अनेक योनियों में जन्मे मनुश्य अपने कर्मों के द्वारा अनेकों दुखों से दुखी हो रहे है हे नात, आप मुझ पर अगर दया रखते हैं तो बताईए कि वो मनुश्य थोड़े प्रयास से ही अपने दुखों से कैसे चुटकार अपा सकते हैं भगवान श्री हरी बोले हे नारद, मनुश्यों की भलाई के लिए तुमने बहुत अच्छी बात पूची है जिसके करने से मनुश्य मुझ से चूट जाता है वह बात मैं तुमसे कहता हूँ, उसे सुनो स्वर्ग लोग और मृत्यू लोग दोनों में एक दुरलब उत्तम व्रत है जो पुन्य देने वाला है आज प्रेम वस होकर मैं उसे तुमसे कहता हूँ तुम ध्यान पूर्वक सुनो श्री सत्यनारण भगवान का यह वरत अच्छी तरह विधान पूर्वक करके मनुश्य तुरंत ही यहां सुख भोग कर मरने पर मोक्ष को प्राप्त करता है श्री हरी के वचन सुनकर नारद जी बोले कि उस वरत का फल क्या है और उसका विधान क्या है यह वरत किस ने किया था इस वरत को किस दिन करना चाहिए सभी कुछ विस्तार से बताईए नारद की बात सुनकर श्री हरी बोले दुख और शोप को दूर करने वाला यह सभी स्थानों पर विजय दिलाने वाला है मानों को भक्ती और श्रद्धा के साथ शाम को श्री सत्यनाराण की पूजा धर्म परायन होकर ब्रामभणों और बंधों के साथ करनी चाहिए भक्ती भाव से ही नैवेद्य केले का फल, घी, दूद और गेहूं का आटा सवाया ले गेहूं के स्थान पर साथी का आटा, शक्कर तथा गुड लेकर और सभी भक्षन योग्य पदार्थों को मिलाकर भगवान का भोग लगाए ब्राम्वनों सहित बंधू बांधुवों को भी भोजन कराएं, इसके बाद स्वयम भोजन करें भजन कीर्थन के साथ भगवान की भक्ती में लीन हो जाएं इस तरह से सत्यनाराण भगवान का यह वरत करने पर मनुष्य की सारी इच्छाएं निस्चित रूप से पूरी होती हैं इस कलीकाल में आर्थात कलीयुग में मृत्यू लोक में मोक्ष का यही एक सरल उपाय बताया गया है भगवान श्री हरी विष्णू ने कहा यह सत्यनाराण वरत सभी प्रकार के दुखों जैसे शारेरिक दुख, मानसिक दुख, शोक आधी का समन करने वाला है और धन धाने की वृध्धी करता है सौभाग अखंड करता है और संतान प्राप्ती के लिए किया जाता है कल युग में यह सबसे चोटा सा उपाय है इस प्रकार स्री सत्यनाराण वरत का दूसरा अध्याए श्री सूत जी बोले हे विजों अब मैं पुनह पुर्वकाल में जिसने इस सत्यनाराण वरत को किया था उसे भले भाती विस्तार पुर्वक कहूंगा आप सब ध्यान पुर्वक सुनिए एक समय की बात है रमणी या काशी नगरी में कोई अत्यन्त निर्धन ब्रामध रहता था भूक और प्यास से व्याकूल होकर वह प्रती दिन पृत्यूपर भटकता रहता था ब्रामधों से प्रेम करने वाले भगवान ने उस दुखी ब्रामध को देखकर व्रिध ब्रामध का रूप धारन करके उस द्विज से आदर पुर्वक पूछा हे विप्र प्रती दिन अत्यन्त दुखी होकर तुम किसलिए पृत्यूपर भ्रहमण करते रहते हो हे द्विजिस्रेष्ट यह सब बतलाओ मैं सुनना चाहता हूँ ब्रामध बोला हे प्रभो मैं अत्यन्त दरिद्र ब्रामध हूँ और भिक्षा के लिए ही पृत्यूपर घूमा करता हूँ यदि मेरी इस दरिद्रता को दूर करने का आप कोई उपाय जानते हूँ तो प्रिपा पुर्वक बतलाईए व्रिद्ध ब्रामध बोला हे ब्रामध देव सत्तनाराण भगवान विष्णू अभिष्ट फल को देने वाले हैं व्रत के विधान को भी ब्रामध से यत्न पुरवक कहकर व्रिद्ध ब्रामध रूपधारी भगवान विष्णू वही पर अंतरध्यान हो गये ब्रिद्ध ब्राम्हण ने जैसा कहा है उस वरत को अच्छी प्रकार से वैसे ही करूँगा यह सोचते हुए उस ब्राम्हण को रात में नीद भी नहीं आई अगले दिन प्रते हकाल उड़कर सत्यनारायन को व्रत करूंगा ऐसा संकल्प करके वह ब्राम्हण भिख्षा के लिए चलपड़ा उस दिन ब्रामः को भिक्षा में बहुत साधन प्राप्थ हुआ। उसी धन से उसने बंधु बाधमों के साथ भगवान सत्यनारायन का वरत किया। इस वरत के प्रभाव से वहस्रेष्ट ब्रामः सभी दुखों से मुक्त होकर समस्त संपत्यों से संपन्न हो गया। उस दिन ब्रामः का वरत करेगा उसी समय उसके समस्त दुख नश्ठ हो जाएंगे। हे ब्रामःों इस प्रकार भगवान नारायन ने महात्मा नारत जी से जो कुछ कहा वह मैंने सब आप लोगों से कह दिया। आगे अब और क्या कहूं। तब ब्रामः बोले हे मुने इस प्रिथ पर जिसने यह वरत किया उसे आप लोग सुने। एक बार वहद्विज शेष्ट अपने धन संपत्ति के अनुसार बंधु बांधवों तथा परिवार जनों के साथ वरत करने के लिए उद्यत हुआ। इसी बीच में एक लकड़हारा वहां आया और लकड़ी बाहर रखकर उस ब्राम्भण के घर गया। प्यास इसे व्याकूल बहल लकड़हारा उस ब्राम्भण को वरत करता हुआ देख कर प्रणाम करके उससे बोला, हे प्रभो आप यहां क्या कर रहे हैं इसके करने से किस फलकी प्राप्ती होती है विस्तार पुर्वक मुझसे कहिए विप्रे ने कहा यह सत्यनारायन कब्रत है जो सभी मनोर्थों को प्रदान करने वाला है उसी के प्रभाव से मुझे यह सब महान धन धान्य आदी प्राप्त हुआ है जल पीकर तथा प्रसाद ग्रहेंड करके वह लकड हारा नगर चला गया सत्यनारायन देव के लिए मन से ऐसा सोचने लगा कि आज लकडी बेशने से जो भी धन प्राप्त होगा उसी धन से भगवान सत्यनारायन का स्रेष्ट वरत करूँगा इस प्रकार मन में चिंतन करता हुआ लकडी को मस्तक पर रखकर वह उस सुंदर नगर में गया जहां धन संपन्न लोग रहते थे उस दिन उसने लकडी का दुगना मुल्य प्राप्त किया इसके बाद प्रसन्न हृदय होकर वह पके हुए केले का फल शक्कर, घी, दूद और गेहु का चुरुन सवाया मात्रा में लेकर अपने घर आया ततपस्चात उसने अपने बंधु बाधमों को बुला कर विधे विधान से भगवान स्री सत्यनारायन का वरत किया और इस वरत के प्रभाव से वह पुत्र और धन आदी से संपन्न हो गया और इस लोक में अनेकों सुखों का भोग करके अंत में सत्यपूर अर्थात वैकुंठ लोग चला गया इस प्रकार भगवान सत्यनारायन की कथा का दूसरा अध्याय समाप्थ हुआ तो प्रेम से बोलिए स्री सत्यनारायन भगवान की जय सत्यनारायन वरत की कथा का तीसरा अध्याय श्री सूत जी बोले हे स्रेश्ट मुनियो अब मैं पुनहें आगे की कथा कहूंगा आप लोग ध्यान पुर्वग सुनिए प्राचेन काल में उलका मुख नाम का एक राजा रहता था वह जीतेंद्रिय सत्यवादी तथा अत्यंत बुधिमान था वह विद्वान राजा प्रती दिन देवाले जाता और ब्रामनों को धन देकर संतुष्ट करता था कमल के समान मुख वाली उसकी धर्म पत्नी शीला विनय एवं सौंदर्य आधी गुणों से संपन्न तथा पती परायना थी राजा एक देन अपनी धर्म पत्नी के साथ भद्र शीला नदी के तट पर स्रिसत्त नरायन का व्रत कर रहा था उसी समय व्यापार के लिए अनेक प्रकार की पुशकल धनरासी से समपन एक साधु नाम का बनिया वहाँ आया भदरसीला नदी के तट पर नाव को स्थापित करके और राजा के समीप गया और राजा को उस वरत में दिक्षद देख कर विनयपुरव पूछने लगा साधु ने कहा हे राजन आप भगती युक्त चित्त से यह क्या कर रहे हैं कृपिया यह सब मुझे भी बताईए मैं इसे सुनना चाहता हूँ राजा बोले हे साधु पुत्र आदी की प्राप्ति की कामना से अपने बंधु बाधों के साथ मैं अतुल तेज संपन्य भगवान विश्नु का व्रत और पूजन कर रहा हूँ राजा की बात सुनकर साधु ने आदर पुर्वक कहा हे राजन इस विश्य में आप मुझे सब कुछ विश्तार से बतलाईए आपके कतना नुसार मैं यह व्रत और पूजन अवश्य करूँगा मुझे भी कोई संतान नहीं है इस से अवश्य ही संतान प्राप्त होगी ऐसा विचार कर वह व्यापार से निवरित होकर आनंद पुर्वक अपने घर आया उसने अपनी भार्या से संतती प्रदान करने वाले इस सत्य व्रत को विस्तार पुर्वक बताया तथा जब मुझे संतान प्राप्त होगी तब मैं इस वरत को अवश्य करूँगा इस प्रकार उस साधू ने अपनी भार्या लीलावती से कहा। इसके बाद एक दिन लीलावती ने अपने पती से मधुर्वाणी में कहा आप पुर्व में संकल्पित श्री सत्यनाराण के वरत को क्यों नहीं कर रहे हैं। देखकर आपस में मंत्रणा करके कन्या के विवाह के लिए स्रेष्टवर की खोज करो ऐसा दूद से कहकर शीकर ही उसे भेज दिया। उसकी आज्या प्राप्त करके दूद कांचन नामक नगर में गया और वहां से एक वणिक का पुत्र लेकर आया। उस साधू ने उस वणिक के पुत्र को सुन्दर और गुणों से संपन्य देखकर अपनी जाती के लोगों तथा बंधू बाध्यों के साथ संतुष्ट चित्त होकर विधे विधां से वणिक पुत्र के साथ कन्या का विवाह कर दिया। उस समय वह साधू बनिया दुर्भाग्यवस भगवान का वह उत्तम व्रत करना भूल गया। पुर्व संकल्प के अनुसार विवाह के समय में व्रत न करने के कारण भगवान उस पर रुष्ट हो गया। कुछ समय के पस्चाथ अपने व्यापार कर्म में कुशल वह साधू बनिया काल की प्रेरणा से अपने दामाद के साथ व्यापार के लिए समुद्र के समी पिस्तित रत्नसारपुर नामक सुन्दर नगर में गया और अपने श्री संपन्न दामाद के साथ वहाँ व्यापार करने लगा उसके बाद में दोनों राजा चंद्र केतु के रमणिय नगर में गए उसी समय भगवान स्वी सत्यनारायण ने उसे भश्ट प्रतिग्य देखकर इसे दारोण कठिन और महान दुख प्राप्थ होगा यह श्राप दे दिया एक दिन एक चोर राजा चंद्र केतु जहां वह साधु वणिक था और वहां राजा के धन को देखकर वे दूद उन दोनों वणिक पुत्रों को बांध कर ले आए और हर्स पुर्वक दोड़ते हुए राजा से बोले हे प्रभो हम दो चोर पकड़ कर लाए हैं लिए देखकर आप आग्या दें राजा की आग्या से वणिक के घर में उसकी भार्या भी अत्यंत दुखित हो गई और उनके घर में जो सारा का सारा धन था वह चोर चुरा ले गया लीलावती शारिडिक तथा मानसिक पीडाओं से युक्त भूख और प्यास से दुखी अन्य की चिंता में दरदर भटकने लगी कलावती कन्य अभी भोजन के लिए इधर उधर प्रति दिन घूमने लगी एक दिन भूख से पीडित कलावती एक ब्रामभण के घर गई वहां जाकर उसने स्री सत्त नारायन के व्रत और पूजन को देखा वहां बैट कर उसने कथा सुनी और वर्दान मांगा इसके बाद प्रसाद ग्र में मनोरत प्रदान करने वाला व्रत देखा है कन्या की उस बात को सुनकर वह संपर करने को उद्यत हुई और प्रसनमां से उस साधी ने बंधु-बांधों के साथ भगवांश्ट्री सत्तनारायन का व्रत किया तथा इस ठ्रकार प्रातना की है भगवन आप हमारे पती एव प्रातेहकाल दोनों वडिकों को छोड़ दो और वह सारा धन भी दे दो जो तुमने उनसे इस समय ले लिया है अन्य था राज्य धन एवं पुत्र सहित तुम्हारा सर्वनास कर दूंगा राजा से स्वप्न में ऐसा कहकर भगवान चत्यनारान अंतरध्यान हो गये इसके दोनों महाजनों को बंधन मुक्त करके राजा के सामने लाकर विनयपुर्वक बोले हे महाराज बेडी बंधन से मुक्त करके दोनों वडिक पुत्र लाए गये हैं इसके बाद दोनों महाराज निरिपस्रेष्ट चंद्रिकेतु को प्रणाम करके अपने पुर्वरितांत का स्मरन करते हुए भै विवल हो गए और कुछ पोल न सके राजा ने वणिक पुत्रों को देखकर आदर पुर्वक कहा आप लोगों को प्रारब दवस यह महांदुख प्राब्ध हुआ है इस समय अब कोई भै नहीं है राजा ने वस्त्र अलंकार देकर उन दोनों वणिक पु को जाएं राजा को प्रणाम करके दोनों महावैश्यों ने अपने घर की ओर प्रस्थान किया इस प्रकार स्री सत्यनारायन भगवान की कथा का तीसरा अध्याय समाप्त हुआ तो प्रेम से बोलिए स्री सत्यनारायन भगवान की जै सत्यनारायन व्रत की कथा का चौथा लेने की जिग्यासा से पूछा साधो तुम्हारी नाव में क्या भरा है तब धनके मद में चूर होकर दोनों महाजनों ने अवहेलना पुर्वक हसते हुए कहा हे दंडी सन्यासी क्यों पूछ रहे हो क्या कुछ मुद्रा लेने की इच्छा है हमारी नाव में तो लता और पत् गए दंडी के चले जाने पर नित्यक्रिया से निवित होकर उत्री हुई अर्थात जल में उपर की और उठी हुई नौका को देखकर साधु अत्यंत आश्चरे में पढ़ गया और नाव में लता और पत्ते आदी देखकर मुर्चित होकर पृत्वी पर गिर पड़ा सचेत नहीं है अतह उन्हीं की शरण में चले वहीं जाकर मन की इच्छा पूर्ण होगी दामाद की बात सुनकर साधु बनिया उनके पास गया और वहां दंडी को देखकर उसने भक्ती पुर्वक उन्हें प्रणाम किया तथा आदर पुर्वक कहने लगा आपके सम्मुख मैंने जो कुछ कहा है वह असत्य भासन रूप अपराद किया है आप मेरे उस अपराद को छमा करें ऐसा कहकर बारम बार प्रणाम करके वह महान शोक से व्याकुल हो गया दंडी ने उसे रोता हुआ देखकर कहा हे मुर्ख रो मत मेरी बात सुनो मेरी पूजा से उदासीन होने के क कारण ब्रह्मा अधिदेवता भी आपके गुणों और रूपों को यथावत रूप से नहीं जान पाते फिर मैं मुर्ख आपकी माया से मोहित होने के कारण कैसे जान सकता हूं आप प्रसंद हुई है मैं आपकी शरण में आया हूँ मेरा जो नौका में स्थित पूरा धन थ चड़ा और उसे धन धाने से परिपूर्ण देखकर भगवान सत्यदेव की क्रिपा से हमारा मनोरत सफल हो गया ऐसा कहकर स्वजनों के साथ उसने भगवान की विधिवत पूजा की भगवान स्री सत्यनारान की क्रिपा से वह आनन्द से परिपूर्ण हो गया और नाव को प अपनी नगरी में भेजा। उसके बाद उस दूत ने नगर में जाकर साधू की भार्या को हाथ चोड़ कर प्रणाम किया तथा उसकी अभिष्ट बात कही। सेट जी अपने दामाद तथा बंधु वर्गों के साथ बहुत सारे धन्धाने से संपन्न होकर नगर के निकट पधार गए हैं। दूत के मुख से यह बात सुनकर वह अति आनंदित हो गई। और उस साध्वी ने श्री सत्यनारायन की पूजा करके अपनी पुत्री से कहा मैं साधू के दर्शन के लिए जा रही हूँ, तुम शीग्र आओ। माता के ऐसा वचन सुनकर व्रत को समाप्त करके प्रसाद का परिद्याग करके वह कलावती भी अपने पती का दर्शन करने के लिए चल पड़ी। इससे भगवान सत्यनारायन रुष्ट हो गए। और उन्हो सत्यनारायन का महात् में कौन जान सकता है। ऐसा कहकर वह स्वजनों के साथ विलाप करने लगी और कलावती कन्या को गोद में लेकर रोने लगी कलावती कन्या भी अपने पती के नश्ट हो जाने पर दुखी हो गई और पती की पादुका लेकर उनका अनुगमन करने के लिए उसने मन में निश्चे किया कन्या के इस प्रकार के आचरन को देखकर भारिया सहित वह धर्मग्य साधु बनिया अत्यंत सोक संतप्त हो गया और सोचने लगा या तो भगवान सत्यनाराण नहीं अपरण किया है अत्वा हम सभी भगवान सत्यदेव की माया से मोहित हो गये हैं अपनी धन शक्ती के अनुसार मैश्री भगवान सत्यनाराण की पूजा करूँगा सभी को गुला कर इस प्रकार कहकर उसने अपने मन में इक्षा प्रकट की और बारंबार भगवान सत्यदेव को दंडवत प्रणाम किया इससे दीनों के परिपालक भगवान सत्यदेव प्रस तो हे साधु बनिया तुम्हारी पुत्री पती को प्राप्त करेगी इसमें कोई संसे नहीं है। संक्रांती पर्मों पर भगवान सत्यनारायन देव का पूजन करते हुए इस लोक में सुख भोग कर अन्तिमेवा सत्यपुर व्यकुंठ लोक में चला गया। इस प्रकार स्री सत्यनारायन भगवान की कथा का चौथा अध्याय समाप्त हुआ। तो प्रेम से बोलिए स्री सत् जी बोले स्रेष्ट मुनियों अब इसके बाद मैं दूसरी कथा कहूंगा आप लोग ध्यान पुर्वक सुनिये। अपनी प्रजा का पालन करने में तक पर तुंग ध्वज नाम का एक राजा था। उसने सत्यदेव के प्रसाद का परित्याक करके दुख प्राप्त किया। एक बार वहवन में पस्वों को मार कर वट व्रिक्ष के नीचे आया। वहाँ उसने देखा कि गोप गण बंधू बाध्वों के साथ संतुष्ट होकर भक्ति पुर्वक भगवान सत्यदेव की पूजा कर रहे हैं। राजा यह देखकर भी अंकार वस न तो वहां गया और नहीं उसने भगवान सत्यनारायन को प्रणाम ही किया। पूजन के बाद सभी गोप गण भगवान का प्रसाद राजा के समीप रखकर वहां से लोट आये। और इच्छा नुसार उन सभी ने भगवान का प्रसाद ग्रहण किया। इधर राजा को प्रसाद का परिद्या कर करने से बहुत दुप्राप्थ हुआ उसका संपुर्ण धन धान्य एवं सभी सौ पुत्रनश्ट हो गए राजा ने मन में यह निश्चय किया कि अवश्य ही भगवान सत्यनारायन ने हमारे नाश्ट किया है इसलिए मुझे वहां जाना चाहिए वहां स्री सत्यनारायन भगव और पुत्रों से संपन्न हो गया तथा इस लोग में सभी सूखों का भोग करके अंत में सत्यपूर व्यकुंठ लोग को प्राप्थ हुआ स्री सूती जी कहते हैं जो व्यक्ति इस परम दुरलब स्री सत्यनारायन वरत को करता है और पुन्यमई तथा फल प्रदायनी भगवान की कथा को भगती युक्त होकर सुनता है उसे भगवान सत्यनारायन की कृपा से धन धान्य आदी की प्राप्ती होती है दरिद्र भी धन करके अंत में सत्यपूर वैकुंठ लोग को प्राप्त करता है हे ब्रामणों इस प्रकार मैंने आप लोगों से भगवान सत्यनारायन के व्रत को कहा जिसे करके मनुसी सभी दुखों से मुक्त हो जाता है कलियूग में तो भगवान सत्यदेव की पूजा विशेश फल प्रदा से दूसरे जन्म में सुदामा नामक ब्रामण हुए और इस जन्म में भगवान कृष्ण का ध्यान करके उन्होंने मोक्ष को प्राप्त किया लकड हारा भील गुहों का राजा हुआ और अगले जन्म में उसने भगवान श्रीदाम की सेवा करके मोक्ष को प्राप्त किया मह द्वज नामक राजा हुआ, उसने आरे से चीर कर अपने पुत्र की आधी दे भगवान विश्णु को अर्पित करके मोक्ष को प्राप्त किया, महाराजा तुंग द्वज जन्मांतर में स्वायंभू मनु हुए और भगवत संबंधिन संपुर्ण कारियों का अनुष्ठान क करके व्यकुंठ लोग को प्राप्त हुए, जो गोपगंड थे वे सब जन्म जन्मांतर में व्रज मंडल में निवास करने वाले गोप हुए, और सभी राक्षसों का संगार करके उन्होंने भी भगवान का शाश्वत धाम गो लोग प्राप्त किया, इस प्रकार स्री जै श्री राधे